हेलो फ्रेंड्स, मैं शब्बीर हसन। आज के इस वीडियो लेसन में मैं आपको past perfect continuous tense में sentences बनाना सिखाने वाला हूँ। दोस्तों, english सीखने के लिए पेशेंस के साथ साथ आपको इसके प्रति कमिटेड होना ज़रूरी है। मेरा कमिटमेंट है कि मैं आपको english सिखा के रहूँगा और आपका एज अ स्टूडेंट यह कमिटमेंट होना चाहिए कि आप english सीख के रहेंगे। इसके लिए ज़रूरी है कि आप इस वीडियो लेसन को एंड तक देखें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो पसंद नहीं आता है तब आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो क्यों पसंद नहीं आया, ताकि मैं आपकी ज़रूरतों के अनुसार पहले से ज़्यादा अच्छे वीडियोस बना सकूं। Now let's come to the point. अगर हमारे हिंदी सेंटेंस के अंत में से रहा था या से रही थी या से रहे थे आता है, जहाँ पर से के पहले टाइम का प्रयोग होता है, जैसे दो बजे से, तीन घंटे से, पाँच दिनों से, 1945 से, तब हम इस सेंटेंस को past perfect continuous tense में ट्रांसलेट कर देते हैं। आपको इस पैटर्न का प्रयोग करना होगा। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट का प्रयोग करना है। सब्जेक्ट के बाद हैड बीन का प्रयोग करते हुए मेन वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देना है। उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट का प्रयोग करना है और टाइम शो करने के लिए फॉर या सिंस का प्रयोग करना है और फॉर और सिंस के प्रयोग करने के बाद टाइम का प्रयोग होगा। सिंस और फॉर का प्रयोग present perfect continuous tense में भी किया जाता है, जिसे मैंने present perfect continuous tense पर अपने वीडियो लेसन में काफ़ी डिटेल में समझाया है। उस वीडियो लेसन को आप ज़रूर देखें। अगर मैं शॉर्ट में समझाऊं तो सिंस का प्रयोग पॉइंट ऑफ टाइम शो करने के लिए, जबकि फॉर का प्रयोग ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए किया जाता है। इसे समझने के लिए अब आइए sentences बनाते हैं। राधा दो घंटे से नाच रही थी। सब्जेक्ट मीन्स करने वाला। इस सेंटेंस में नाचने का काम कौन कर रही थी? राधा। इसलिए राधा इस सेंटेंस का सब्जेक्ट होगा। फिर स्क्रीन पर लिखे हुए पैटर्न के अनुसार सब्जेक्ट के बाद हैड बीन का प्रयोग करना होगा। नाच रही थी किससे बना है? नाचना से। नाचना की english होती है डांस। यह वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, जिसमें हम पैटर्न के अनुसार आईएनजी जोड़ते हुए हैड बीन के बाद रखेंगे। राधा को नाचते हुए कितना समय लगा? दो घंटे। दो घंटे की english है टू आवर्स। यह ड्यूरेशन ऑफ टाइम है, इसलिए टू आवर्स के पहले फॉर का प्रयोग करेंगे।
और डांसिंग के फ़ौरन बाद फॉर टू आवर्स लिख देंगे। इस तरह से हमारा ट्रांसलेशन कंप्लीट हो जाता है। अगर हमें यह बोलना है कि राधा दो घंटे से नहीं नाच रही थी, तब हमें केवल और केवल हैड और बीन के बीच में नॉट का प्रयोग करना होगा और इसके अलावा कुछ नहीं करना है। और हमारा सेंटेंस हो जाएगा, Radha had not been dancing for two hours. अभी तक हमने sentences बनाए, राधा दो घंटे से नाच रही थी, Radha had been dancing for two hours. Radha दो घंटे से नहीं नाच रही थी, Radha had not been dancing for two hours. अब अगर हमें यह सेंटेंस बनाना है कि क्या राधा दो घंटे से नाच रही थी, तब आपको सब्जेक्ट राधा के पहले केवल और केवल हैड का प्रयोग करना है, बाकी वर्ड्स जो जहाँ हैं वहीं रहेंगे और सेंटेंस बन जाएगा had Radha been dancing for two hours. इसी तरह से आपको भी past perfect continuous tense में लिखे हुए एक पॉजिटिव सेंटेंस को नेगेटिव यस नो क्वेश्चन और नेगेटिव यस नो क्वेश्चन में बदलने की प्रैक्टिस करनी चाहिए। इस प्रकार आपने देखा कि past perfect continuous tense में एक सेंटेंस बनाने के बाद किस तरह से उसे नेगेटिव यस नो क्वेश्चन और नेगेटिव यस नो क्वेश्चन में बदल दिया जाता है। अब आइए आपकी प्रैक्टिस के लिए कुछ और sentences बनाते हैं। मैं एक महीने से अंग्रेजी सीख रहा था। I had been learning English for a month. अगर अब मान लीजिए इस सेंटेंस को नेगेटिव बनाना है या हमें कहना है मैं एक महीने से अंग्रेजी नहीं सीख रहा था, तब हम इसे नेगेटिव में कैसे बदलेंगे? I had not been learning English for a month. अब मान लीजिए इसे हमें यस नो क्वेश्चन में बदलना है, तब आपको कुछ नहीं करना है, आई के पहले हैड का प्रयोग कर देना है और यह यस नो क्वेश्चन में बदल जाएगा। तो हमारा सेंटेंस हो जाएगा had I been learning English for a month. अब मान लीजिए हमें नेगेटिव यस नो क्वेश्चन बनाना है, तब हमें हैड सब्जेक्ट आई के पहले हैड का प्रयोग करना है, फिर आई के बाद नॉट का प्रयोग कर देना है और हमारा सेंटेंस हो जाएगा had I not been learning English for a month.
मोहन मेरा सुबह से इंतज़ार कर रहा था। इसका english ट्रांसलेशन होगा, Mohan had been waiting for me since morning. अब अगर इस सेंटेंस को हमें नेगेटिव बनाना है तब क्या करना है? कुछ नहीं, केवल और केवल हैड और बीन के बीच में नॉट का प्रयोग कर देना है और हमारा सेंटेंस नेगेटिव हो जाएगा। तब यह सेंटेंस नेगेटिव में हो जाएगा, Mohan had not been waiting for me since morning. जिसका हिंदी अर्थ है मोहन सुबह से मेरा इंतज़ार नहीं कर रहा था। अब मान लीजिए इस सेंटेंस को हमें यस नो क्वेश्चन में बदलना है, तब हम क्या करेंगे, हैड का प्रयोग सब्जेक्ट के पहले कर देंगे और हमारा सेंटेंस हो जाएगा had Mohan been waiting for me since morning. और इस सेंटेंस का नेगेटिव यस नो क्वेश्चन होगा had Mohan not been waiting for me since morning. Thank you for watching the video. Bye.